नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, Kashmir के पुलवामा में सीआरपीएफ के काफिले पर हुए आतंकी हमले के बाद ये सवाल खड़ा हो गया है कि क्या भारतीय क्रिकेट टीम क्रिकेट विश्व कप में पाकिस्तान टीम के साथ मैच खेलने मैदान में उतरेगी या नहीं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने साफ कर दिया है कि यदि सरकार मना करेगी तो पाकिस्तान टीम के साथ कोई मैच नहीं खेला जाएगा। इस मुद्दे पर 22 फरवरी यानी कि शुक्रवार को सुप्रीम कोर्ट द्वारा नियुक्त प्रशासकों की समिति की दिल्ली में बैठक होने जा रही है। इस बैठक के दौरान आगे की रणनीति तय की जाएगी और खेल मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और गृह मंत्रालय से सलाह मांगी जाएगी। इसके बाद बीसीसीआई और सीईओ मिलकर इस नतीजे पर पहुंचेंगे। सीईओ की बैठक के बाद ही बीसीसीआई पाकिस्तान को क्रिकेट विश्व कप से बाहर करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद को चिट्ठी लिखेगा। अभी तक ऐसी कोई चिट्ठी नहीं लिखी गई है जिसे लेकर अटकलें लगाई जा रही हैं। दरअसल सीईओ के प्रमुख और पूर्व कैग प्रमुख विनोद राय ने बीसीसीआई के सीईओ राहुल जौहरी को आईसीसी को यह लिखने को कहा है। साथ ही जौहरी को इस महीने दुबई में होने वाली आईसीसी की बैठक में यह भी जानकारी देंगे कि भारत के लोग पाकिस्तान के साथ विश्व कप मैच नहीं चाहते हैं। बीसीसीआई के एक पदाधिकारी ने इसकी पुष्टि की, लेकिन साथ ही कहा कि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आईसीसी हमारी बात माने। इस बार का प्रारूप भी ऐसा है जिसमें हर टीम को हर टीम से ग्रुप स्तर में ही भिड़ना है, यानी भारत को हर कीमत पर पाकिस्तान से भिड़ना ही होगा। अगर दो ग्रुप होते हैं तो उसमें बदलाव करके पाकिस्तान के खिलाफ मैच को टाला जा सकता था। पदाधिकारी ने कहा कि अगर आईसीसी हमारी बात नहीं मानती है और पाकिस्तान को प्रतिबंधित नहीं करता है तो एक रास्ता है कि विरोध स्वरूप पाकिस्तान के खिलाफ मैच नहीं खेला जाए, लेकिन इससे टीम india का ही नुकसान होगा। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान को जीता हुआ घोषित किया जाएगा और उसे अंक मिल जाएंगे। ऐसा ही एक बार हुआ था जब भारत, पाकिस्तान और श्रीलंका ने संयुक्त रूप से विश्व कप आयोजित किया था और कुछ टीमों ने सुरक्षा कारणों से श्रीलंका में मैच नहीं खेला था। ऐसी परिस्थिति में श्रीलंका को विजेता टीम को मिलने वाले अंक दे दिए गए थे। पदाधिकारी ने कहा है कि 22 तारीख को ही दिल्ली में सीईओ की बैठक है, उसमें इस चर्चा पर गहन अध्ययन किया जाएगा। लेकिन जहां तक सीईओ की माने तो दूसरी सदस्य इस बात से सहमत नहीं है, क्योंकि उनका मानना है कि अगर आईसीसी हमारी बात नहीं मानता है तो इससे हमारा मान घटेगा। ऐसे में देखना यही होगा कि आने वाले विश्व कप में अगर भारत और पाकिस्तान के बीच मुकाबला होता है तो क्या वह रोका जाएगा, और अगर नहीं तो उस समय मैच की परिस्थिति क्या होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।